चंडीगढ़ मेयर चुनाव मामले में सुप्रीम कोर्ट में कल सोमवार को सुनवाई हुई। इस दौरान chief justice of India d y chandrachud ने anil masih को फटकार लगाई। इसके साथ ही CJI ने कहा कि इस मामले की कल ही सुनवाई होगी। हमें बताया गया है कि वहां दलबदल की घटनाएं हो रही हैं, चुनाव भी जल्द होना जरूरी है। यानी कल सुनवाई हुई और आज फिर से इस मामले पर सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान CJI d y chandrachud ने रिटर्निंग ऑफिसर anil masih से पूछा कि आप कैमरे की तरफ क्यों देख रहे थे। इस पर मसीह ने कहा कि वहां बहुत शोर हो रहा था, पार्षद कैमरा कैमरा चिल्ला रहे थे, तभी मैंने उधर देखा कि क्या बात है। CJI ने anil masih से सवाल किया कि आप Ballot Paper खराब क्यों कर रहे थे। इस पर सफाई देते हुए उन्होंने कहा कि मैं साइन कर रहा था। इस पर CJI ने फिर कहा, लेकिन आप मार्क भी लगाते दिख रहे थे। जिस पर मसीह ने कहा कि जिन पेपर में पहले से खराबी की गई थी उन पर मैंने निशानी बनाई। इस जवाब पर d y chandrachud ने कहा कि आपको ऐसा करने का कोई कानूनी अधिकार नहीं था, आप पर मुकदमा चलना चाहिए। CJI ने कहा कि हम डिप्टी कमिश्नर को निर्देश देंगे कि वो एक निष्पक्ष निर्वाचन अधिकारी नियुक्त करें और नए सिरे से चुनाव हो। निगरानी के लिए एक न्यायिक अधिकारी की भी नियुक्ति हो। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि मेरा सुझाव है कि हाईकोर्ट निर्वाचन अधिकारी की नियुक्ति करे, मतपत्र और रिकॉर्ड भी देखे जाएं। इस पर CJI ने कहा कि हम हाईकोर्ट रजिस्ट्रार से कहेंगे कि एक अधिकारी को सारे रिकॉर्ड के साथ हमारे पास भेजें, हम उसका मुआयना कर आगे आदेश देंगे। अब इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में आज फिर सुनवाई होगी। CJI ने सुनवाई के दौरान कहा कि रिकॉर्ड के सुरक्षित यहां पहुंचने के लिए उचित इंतजाम किए जाएं। अधिकारी हमारे सामने मतगणना का पूरा वीडियो भी रखें। निर्वाचन अधिकारी anil masih हमारे सामने आए। उन्होंने स्वीकार किया कि उन्होंने आठ मतपत्र पर निशान लगाए। उनका कहना था कि जो मतपत्र खराब थे उन पर निशान लगाए। d y chandrachud ने इस दौरान anil masih को मंगलवार को यानी आज होने वाली सुनवाई के दौरान भी मौजूद रहने को कहा है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमें बताया गया है वहां दलबदल की घटनाएं हो रही हैं, तो चुनाव भी जल्द होना जरूरी है। गौरतलब है कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से पहले अठारह फरवरी की देर रात चंडीगढ़ के नवनियुक्त मेयर Manoj Sonkar ने इस्तीफा दे दिया था। इसके साथ ही आम आदमी पार्टी के तीन पार्षदों ने भी BJP का दामन थाम लिया था।